नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है साहिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है SR Technical के इस न्यू एपिसोड में। आज मैं आपको बताऊंगा कि JioFi three जो है राउटर, उसका पासवर्ड, जो इन्होंने पासवर्ड दिया होता है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ इन्होंने बैक साइड में पासवर्ड दिया होता है इसका वाईफाई का, वो हम कैसे चेंज करें वो आपको आज मैं दिखाऊंगा कि कैसे चेंज करें। ये मेरा मोबाइल कनेक्टेड है JioFi three से। अब इसके ब्राउज़र में जाइए और वहाँ पर लिखिए एच टी टी पी, ये कोलन देख पा रहे होंगे आप, लिखिए। उसके बाद उसके बाद लिखिए JioFi local dot H T M L, ये लिखिए, क्लिक करिए, आपको एक पेज खुला हुआ मिलेगा। इसमें काफ़ी कुछ मेंशन है इस डिवाइस के बारे में, अटैच्ड है, एनेबल्ड है, कुछ है। यहाँ ऊपर लॉगिन एक कॉर्नर में होगा ऊपर, उस पर क्लिक कीजिए। जो इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड आता है, यूज़र नेम पासवर्ड आता है, वो एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर होता है। अब मैं एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर डालूंगा और लॉगिन करके दिखाऊंगा आपको। अब मैंने एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड डाल लिया है, अब मैं इसको लॉगिन करूंगा। आप देख पा रहे होंगे, आप ये कहेगा कि आप चेंज करना चाहते हैं नेम और पासवर्ड को। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो ओके दबाइए और चेंज कर लीजिए। मैं अभी इसको डिफ़ॉल्ट ही रखने दूंगा, इसलिए कैंसिल कर रहा हूँ। अब ये पूरा पूरा वही का वही पेज खुल जाएगा, बट इसके ऊपर जो सेटिंग्स हैं वो अलग आ रही होंगी। देखिए नेटवर्क आ रहा है ऊपर, वाईफाई डिस्क आ रहा है, यूज़र मैनेजमेंट आ रहा है। वाईफाई डिस्क में आपका जो मेमोरी कार्ड डला होगा वो आ जाएगा। यूज़र मैनेजमेंट में आपको यूज़र मैनेज कर सकते हैं, किसको एक्सेस देनी है, क्या देनी है एक्सेस, वो दे सकते हैं। बाकी ये नेटवर्क में जाएंगे, नेटवर्क में जाकर ये वाईफाई कॉन्फ़िगरेशन आ रही होंगी। आप वाईफाई कॉन्फ़िगरेशन को क्लिक करेंगे, फिर आप इसके अंदर नेटवर्क एसेस नेम, आपके जो वाईफाई का नेम है वो भी चेंज कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे काफ़ी कुछ कर सकते हैं आप। और यहाँ एक पासवर्ड आप, अब मैंने हिडन नहीं करता, ये पासवर्ड है जो डिफ़ॉल्ट है, इसे आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप पासवर्ड रख दीजिए, कुछ भी रख दीजिए, जैसे एस आर टेक्निकल।
S R technical के बाद रखने के बाद इसको सेव पे क्लिक कीजिए। कुछ भी करना चाहते हैं, changing WiFi setting cause WiFi connection to disconnect to order to make WiFi settings effective. कुछ चेंजेस इफेक्ट आएंगे क्योंकि ये जो कनेक्टेड डिवाइसेस होंगे पिछले पासवर्ड से जो सेव कर रखा हुआ पासवर्ड, वो सब की सब डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। कोई आपको दिक्कत नहीं है हमें इस चीज़ से। और ये आप लोडिंग करेगा और आपका JioFi three जो देखिए आप इसकी जो कनेक्ट वाईफाई दोबारा रीसेटिंग हो रही है पासवर्ड की, इसलिए कलर चेंज हो रहे हैं। अब मैं देखिए काफ़ी लोडिंग ले रहा है, काफ़ी समय ले रहा है, आप देख पा रहे होंगे। ये वाईफाई चेंज हो रहा है, इसके कलर्स बार बार चेंज हो रहे हैं, ब्लू हो रहा है क्योंकि इस पर अब कोई भी डिवाइस कनेक्टेड नहीं है इसलिए ब्लू है ये। अब देखिए मेरा डिवाइस जो कनेक्टेड था, सेव था, इसका पासवर्ड, वो ऑथेंटिकेटेड प्रॉब्लम दिखा रहा है क्योंकि इसमें पासवर्ड चेंज किया गया है। अब मैं इसका जो है फॉरगेट नेटवर्क कर दूंगा ताकि ये पासवर्ड भी फॉरगेट कर जाए और सब कुछ फॉरगेट हो जाए। अब मैं इसको कनेक्ट करूंगा JioFi दोबारा से, इसमें पासवर्ड डालूंगा एस आर टेक्निकल। देखिए डल गया पासवर्ड, शो कर देता हूँ आपको पासवर्ड में टेक्निकल। अब इससे ये कनेक्ट हो जाएगा ऑथेंटिकेटिंग। देखिए ऑथेंटिकेशन प्रॉब्लम आ गई क्योंकि मैंने एस का जो बड़ा एस वहाँ पे एस आर टेक्निकल का बड़ा रखा था, कैपिटल में रखा था, और यहाँ मैंने छोटा कर दिया। अब मैं इसको फॉरगेट करूँगा दोबारा और बड़े एस से कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा। देखिए अब बड़ा एक कैपिटल एस है, are technical technical. अब देखिए एस आर टेक्निकल लिख दिया है मैंने। अब इसको कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा मैं। ये ऑब्टेनिंग I P address है, अब ये कनेक्ट हो गया। देखिए काफ़ी मतलब बड़ी गड़बड़ हो सकती है, हम एस आर टेक्निकल का अगर एस छोटा या बड़ा रख दें तो काफ़ी ध्यान से रखिएगा। पासवर्ड चेंज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बाद में यू एस बी के थ्रू चेंज हो जाता है। उसके लिए मैं वीडियो अलग से अगर बना पाया तो ज़रूर बनाऊंगा आपके लिए। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, धन्यवाद।